बड़ी बड़ी डिग्रियों को हासिल करने वाले भी जीवन के गणित को समझ नहीं पाते हैं। उन्हें बहुत कुछ चाहिए लेकिन वो देना कुछ नहीं चाहते और यहीं पर वो सबसे बड़ी गलती कर जाते हैं। दोस्तों, दुनिया एक बाजार है, जो चाहिए आपको बिल्कुल वही मिलेगा, पर उसकी कीमत आपको चुकानी होती है। प्रेम के बदले आपको प्रेम मिलता है, नफरत के बदले आपको नफरत ही मिलेगी। और अगर आप चाहते हैं कि आप खुश रहें, आप मुस्कुराएँ, तो लोगों में मुस्कुराहट को बांटिए। देने वाला बनेंगे तो अपने आप आपको बहुत कुछ मिलने लगेगा। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्टडी विद Gyan Prakash के मॉर्निंग न्यूज़ सेशन में। दोस्तों, आज 21 मई है और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज़। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। और दोस्तों, अगर आपके पास कोई लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आनी चाहिए ये आपको लगता है तो आप हमें Twitter हैंडल पर फॉलो कर लें, यहाँ पर आपको सारी अपडेट सबसे पहले मिल जाती है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि 25 मई से जो घरेलू उड़ानें होंगी इस कोरोना पीरियड में शुरू हो रही हैं और 1 जून से 200 ट्रेन्स भी चलाई जाने की योजना है। और ये जो ट्रेन्स हैं इसके लिए आज से ऑनलाइन बुकिंग शुरू हो जाएगी। और बात करते हैं अम्फान तूफान के बारे में, तो 20 साल के सबसे शक्तिशाली तूफान अम्फान ने पश्चिम बंगाल के दीघा तट पर दस्तक दी है। इसकी रफ्तार 190 किलोमीटर प्रति घंटे रही और इससे पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ जिले भी प्रभावित होते हुए दिख रहे हैं। एक दिन में सबसे अधिक 5,611 कोरोना संक्रमित पाए गए हैं भारत में, यानी कि कोरोना की जो स्पीड है वो लगातार बढ़ती जा रही है। आपको अपने घरों में सुरक्षित और सावधान रहने की ज़रूरत है। सफाई पर आप विशेष ध्यान दें। उत्तर प्रदेश में भी कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा 5000 के पार पहुंच चुका है। बात करते हैं सीबीएसई की परीक्षाओं के बारे में, तो सीबीएसई की जो 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं होने वाली हैं, ये परीक्षाएं अपने सेंटर पर ही होंगी, यहाँ से यानी कि जहाँ से आपने रजिस्ट्रेशन किया था ये परीक्षाएं उसी केंद्र पर करवाई जाएंगी और जुलाई के अंत तक परिणाम घोषित किए जाएंगे। ये जानकारी एमएचआरडी के Twitter हैंडल से हमें प्राप्त हुई है। और दोस्तों, इसी के साथ आपको ये भी अपडेट दे दें कि 22 मई से ऑरेंज और ग्रीन जोन में अदालतें, जो जिला अदालतें हैं वो खुल जाएंगी। हालांकि सोशल डिस्टेंसिंग का रूल फॉलो होगा, गवाही नहीं हो सकेगी, यानी कि अधिक भीड़ अभी नहीं जुटाई जाएगी। जो ज़रूरी मुद्दे हैं उस पर सुनवाई होगी और जो व्यक्ति इसमें प्रवेश करेंगे उनकी थर्मल स्कैनिंग की जाएगी। आते हैं अब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती न्यूज़ पर, तो तीन दिन में महज नौ हज़ार आवेदन आए। वजह इसकी सबसे बड़ी ये है कि अभी कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जो मोबाइल नंबर अपना बदल चुके हैं, यानी कि उनका मोबाइल नंबर किन्हीं कारणों से बंद हो गया है, तो ये लोग भी आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी बात ये कि वेबसाइट भी अभी प्रॉपर काम नहीं कर रही है।
सारा डेटा जब अभ्यर्थी फिल कर रहे हैं तो वहाँ पर एरर लिखकर आ जाता है। इसकी वजह कुछ भी हो सकती है। हालांकि गांव में इस समय बहुत अधिक जो है नेटवर्क का इस्तेमाल हो रहा है, इंटरनेट का इस्तेमाल हो रहा है, तो इंटरनेट की कमी या फिर इंटरनेट की प्रॉब्लम भी इसकी एक वजह हो सकती है। वेबसाइट ज़्यादा लोड लेकर चल नहीं पा रही है। अभ्यर्थी जिस पर लॉगिन कर रहे हैं तो जब जैसे संख्या से अधिक अभ्यर्थी इस पर लॉगिन होते हैं तो तुरंत ही वेबसाइट जो होती है वो क्या होती है, क्रैश हो जाती है। तो ये मुख्य वजह है और इसके लिए अभ्यर्थी काफ़ी परेशान है और इन परेशानियों को लेकर साथ ही साथ कुछ लोग डोमिसाइल और डॉक्यूमेंट से संबंधित प्रश्न भी उनके मन में हैं। तो बहुत सारी परेशानियां हैं और उसको लेकर अभ्यर्थी लगातार परिषद पहुंच रहे हैं, परिषद कार्यालय पहुंच रहे हैं, लेकिन वहां पर कर्मचारियों और अधिकारियों से मिल नहीं पा रहे हैं क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग का हवाला देकर कर्मचारी और अधिकारी मिलने से मना कर दे रहे हैं और उनसे ये कहा जा रहा है कि आप हेल्पलाइन नंबर ज़ीरो पाँच सौ बत्तीस दो सौ बयालीस उन्नीस सौ चौवन पर बात करें और ये हेल्पलाइन ज़्यादातर व्यस्त रहती है। वजह यह है कि एक ही हेल्पलाइन है और बहुत बड़ी संख्या में इस पर कॉल आती होगी तो सभी लोगों की कॉल कनेक्ट नहीं हो पाती होगी। और इसी के साथ फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। उत्तर कुंजी मामले में कल हाई कोर्ट में सुनवाई हुई है, जिसमें 24 घंटे में सरकार से अपना जो जवाब है उत्तरमाला पर वो दाखिल करने को कहा गया है। ऋषभ मिश्रा और अन्य की ओर से दाखिल याचिका पर सुनवाई हो रही थी न्यायमूर्ति मनीष माथुर की अदालत में और इसमें जो है अगली तारीख लगा दी गई है 22 मई। तो दोस्तों कई सारे प्रॉब्लम्स हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। एन आई ओ एस से ट्रेनिंग लेने वाले जो अप्रशिक्षित शिक्षक हैं उनको एन सी टी ने मान्यता प्रदान कर दी है और अब ये जो पास आउट हैं कैंडिडेट वो अगले, अगली जो शिक्षक भर्तियां होंगी उसमें वो पार्टिसिपेट कर सकेंगे। यानी कि अब आने वाले समय में एन आई ओ एस के जो कैंडिडेट हैं वो लोग भी सामान्य रूप से बी एड और बी टी सी की तरह आवेदन कर सकेंगे और नौकरी की उम्मीद रख सकते हैं। और दोस्तों बात करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में भी आगे, लेकिन उसके पहले आपको बता दें कि राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय में प्रवेश परीक्षा इस बार नहीं होगी। यहाँ पर सीधे सीधे एडमिशन दिए जाएंगे। प्रवेश जो होगा वो विश्वविद्यालय में जुलाई के तीसरे सप्ताह में शुरू होगा। यानी कि यहाँ पर प्रयागराज में प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय की में एडमिशन की बात हो रही है। और यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से एक विज्ञप्ति जारी की गई है और इस विज्ञप्ति में यह बताया गया है कि 2017 का जो अंतिम चयन परिणाम घोषित किया जा चुका है और औपबंधिक रूप से घोषित अंतिम चयन परिणाम में सफल अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र एवं शैक्षिक अभिलेखों का सत्यापन मूल शैक्षिक प्रमाण पत्रों से कराए जाने के लिए तारीख घोषित कर दी गई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी लोक सेवा आयोग। तो इसके लिए जो पूरा टाइम टेबल है वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है और ये 27 मई को और 28 मई को ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कार्य होगा। यहाँ पर एक बात और भी लिखी गई है कि यदि कोई अभ्यर्थी अपरिहार्य परिस्थिति में उक्त तिथियों में उपस्थित नहीं होता है तो उसका अभ्यर्थन निरस्त नहीं किया जाएगा एवं उसे अभिलेख सत्यापन का अन्य अवसर प्रदान किया जाएगा। ठीक है, तो अपरिहार्य परिस्थितियों में अगर जो अभ्यर्थी हैं वो उपस्थित नहीं होते हैं तो उनका अभ्यर्थन जो होगा वो निरस्त नहीं होगा। और इसी के साथ कुछ गाइडलाइंस भी हैं। तो ये पूरा जो विज्ञापन है ये मेरे ये मेरे Twitter हैंडल और फेसबुक पेज पर उपलब्ध है, तो आप वहाँ पर जाकर इसे आप देख सकते हैं। और उनहत्तर हज़ार मोबाइल नंबर के अपडेशन पर अभी तक कोई भी गाइडलाइन नहीं आई है। हालांकि अभ्यर्थी इसके लिए काफ़ी परेशान है और इसके लिए लगातार वो हेल्पलाइन नंबर और पर्सनली भी परिषद के कार्यालय पर पहुंच रहे हैं और इसके लिए अभी आश्वासन मिल गया है कि एक दो दो एक दो दिन में वेबसाइट पर ही इसके बारे में सूचना दी जाएगी, क्योंकि अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बारे में दोस्तों अगर बात करें तो वहाँ पर एफिडेविट लिया गया था और सारे जो ज़रूरी कागजात थे उनको पर्सनली परिषद पर जाकर कलेक्ट कर किया गया, मतलब करवाया गया था, अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए इसके लिए कोई ऑनलाइन जो हल होगा, समाधान होगा, वही निकालना होगा। तो फिलहाल थोड़ा सा इंतज़ार तो आपको भी अभी करना पड़ेगा कि जो लोग अपना मोबाइल नंबर गंवा चुके हैं उन्हें थोड़ी सी परेशानी तो भी होगी, लेकिन आप लोग बिल्कुल उम्मीद बनाए रखिए, जल्दी इसका समाधान भी आपको मिल जाएगा। वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय से संबंधित जो छात्र हैं उनके लिए एक सूचना है कि जैसा कि आप जानते हैं कि 11 मई को जो सूचना आई थी उसके मुताबिक ये था कि 27 मई से परीक्षाएं शुरू होंगी, लेकिन इस पर अभी हाल ही में एक वेबिनार आयोजित किया गया था, तो उसको भी ध्यान में रखते हुए साथ ही साथ ये भी कि 31 मई तक जो लॉकडाउन है उसको भी ध्यान में रखते हुए जो यहाँ पर परीक्षा होने वाली थी मुख्य परीक्षा 27 मई से, तो उसे जो है स्थगित कर दिया गया है। यानी कि 31 मई तक ये जो परीक्षाएं होंगी ये स्थगित कर दी गई हैं। अब छूट प्रदान किए जाने पर, शासन द्वारा छूट प्रदान किए जाने पर अवशेष स्थगित परीक्षाओं, सम सेमेस्टर परीक्षाओं हेतु शासन के निर्देश आने पर समय सारणी दोबारा से प्रकाशित होगी और फिर उसके अनुसार जो परीक्षा होगी वो संपन्न कराई जाएगी। दोस्तों बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती 2011 की शिक्षक भर्ती है, लगभग 9 साल इसके पूरे होने को आए हैं, लेकिन ये ऐसी भर्ती है जिसमें बैठा हुआ जिन्न बार बार बाहर निकलता है। अब यहाँ पर बात हो रही है बारह सौ इक्यानवे की लिस्ट के बारे में जो रिव्यू के लिए सुप्रीम कोर्ट में गई थी, तो उस पर रिव्यू को डिसमिस कर दिया गया है और इसके संदर्भ में कोई अन्य याचिका है तो वह भी डिसमिस मानी जाएगी। इसका ऑर्डर आ गया है।
तो ये जो पूरा मैटर था उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती के जो छूटे हुए अभ्यर्थियों को डेढ़ महीने में नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। ये देखिए पुरानी खबर है, इस पर आप अभी तुरंत मत सोचिएगा, ये पुरानी खबर है। उस दौरान जो लोगों से प्रत्यावेदन मांगे गए थे, पचहत्तर हज़ार प्रत्यावेदन थे, तो उनमें बारह हज़ार इक्यानवे लोगों की लिस्ट जो थी वो ये मानकर निकाली गई थी कि इनमें जो अभ्यर्थी हैं वो कट ऑफ अंक से ऊपर हैं, लेकिन फ़िलहाल उनकी नियुक्ति हो नहीं पाई थी। हालांकि ये जो लिस्ट थी वो भी विवादित थी, एक निश्चित कट ऑफ में कुछ अभ्यर्थी इस लिस्ट में शामिल थे, कुछ अभ्यर्थी इसमें शामिल नहीं थे। तो फिलहाल यहाँ पर जो ये लिस्ट थी इसको जो है रिव्यू के लिए डाला गया था, तो ये जो लिस्ट आई है उस पर ये कहा गया कि इस पर रिव्यू नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इसके बारे में आदेश आ गया, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। और उनहत्तर हज़ार की राह में अब फिलहाल कई सारी दुश्वारियाँ आ गई हैं। मुख्य रूप से पांच मामले हैं। एक तो कट ऑफ केस जिस पर आज सुनवाई होनी है सुप्रीम कोर्ट में, ओवरलैपिंग केस भी हाई कोर्ट में पहुंच चुका है, उत्तरमाला केस जिस पर सुनवाई कल होनी है, सवर्ण आरक्षण केस जिसमें ईडब्ल्यूएस को 10% का आरक्षण नहीं दिया गया है, ये मामला भी हाई कोर्ट में है। और अर्हता तिथि, यहाँ पर बीटीसी 2015 बैच के बारे में बात हो रही है, तो और ऐसे अभ्यर्थियों के बारे में भी जिन अभ्यर्थियों के पास जब वो आवेदन कर रहे थे तो उनके पास डॉक्यूमेंट नहीं थे, कंप्लीट सर्टिफिकेट वगैरह नहीं थे। तो ये कुछ मामले हैं उनहत्तर हज़ार की राह में जो कि फ़िलहाल अब कोर्ट में पहुंच चुके हैं। और दोस्तों जो भी जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है वो वन लाइनर आपको मिल जाती है हमारे Twitter हैंडल पर। Twitter हैंडल को अगर आपने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिएगा, @studywithgyan लिखकर। तो ये है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दोस्तों, और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर आप लोग कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Have a great day. जय हिंद।